नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल शिक्षा की ज्योति ऑल क्लासेस पर। तो हम पढ़ रहे थे हिंदी व्याकरण और हिंदी व्याकरण में आज हम पढ़ेंगे अविकारी शब्द, या आप कह सकते हैं अव्यय। अविकारी शब्द हम पढ़ेंगे। ये अविकारी शब्द क्या होते हैं? जिन शब्दों में किसी भी प्रकार का कोई विकार उत्पन्न नहीं होता या परिवर्तन नहीं आता तो उन्हें कहा जाता है अविकारी शब्द। जैसे मैं लिखती हूँ कि लड़की धीरे धीरे चलती है, ठीक है, यहाँ मैंने लिख दिया लड़का धीरे धीरे चलता है, यहाँ लिख दिया लड़के धीरे धीरे चलते हैं, ठीक है। ये लड़की, लड़का, लड़के, ये क्या है? संज्ञा है। तो संज्ञा एक विकारी शब्द है क्योंकि इसमें परिवर्तन आ जाता है। जैसे लड़की, यहाँ लड़का हो गया, यहाँ लड़के हो गया, ठीक है। लेकिन जो धीरे धीरे शब्द है वो तीनों ही वाक्यों में वैसे का वैसा रहा, इसमें कोई भी परिवर्तन नहीं हुआ, किसी भी प्रकार का कोई अंतर नहीं आया। तो इसका मतलब क्या है? जो धीरे धीरे शब्द है वो अविकारी शब्द है, ठीक है। जो अविकारी शब्द होते हैं वो चार प्रकार के होते हैं, जहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं। तो हम एक एक करके अच्छे तरीके से इसको पढ़ लेते हैं। सबसे पहले है क्रिया विशेषण, ठीक है। हिंदी में वैसे तो मीनिंग शब्दों में ही छुपा होता है। जैसे क्रिया विशेषण है, क्रिया है, विशेषण है, इसका मतलब क्या हो गया कि ऐसे शब्द जो क्रिया की विशेषता बताएं वो क्रिया विशेषण होते हैं। विशेषण हमने पढ़ा है कि जो शब्द संज्ञा सर्वनाम की विशेषता बताएं उन्हें कहा जाता है विशेषण, ठीक है। और जिसकी विशेषता बताई जाती है उसे कहा जाता है विशेष्य, ठीक है, ये हम जान चुके हैं। लेकिन जो शब्द क्रिया की विशेषता बताएं उन्हें कहा जाता है क्रिया विशेषण। नेक्स्ट है स्वंद बोधक, ठीक है, स्वंद बोधक, उसके बाद समुच्चय बोधक, फिर विस्मयादि बोधक। ये पर, ये चार प्रकार का होता है अव्यय या अविकारी शब्द, ठीक है। अब क्रिया विशेषण हम देखते हैं क्या होता है। वे विशेषण जो संज्ञा या सर्वनाम शब्दों की विशेषता न बताकर क्रिया की विशेषता बताते हैं उन्हें कहा जाता है क्रिया विशेषण। जैसे नीलिमा धीरे धीरे चल रही है, ठीक है, तो विशेषता किसकी बताई गई है? चलना। चलना क्या है? क्रिया है। कैसे चल रही है? धीरे धीरे चल रही है, तो चलना की विशेषता बता दी, तो यहाँ धीरे धीरे शब्द हो गया क्रिया विशेषण। इसी प्रकार से नीरजा मधुर गाती है, गाना क्या है? एक क्रिया है, तो कैसे गाती है? मधुर गाती है, तो गाने की जो विशेषता बता दी मधुर शब्द ने, तो इसमें क्या हो गया? क्रिया विशेषण। तो इस प्रकार से आपको देखना है कि क्रिया विशेषण इस प्रकार से होता है। आगे चल के क्रिया विशेषण के भी भेद होते हैं, उसका भी आपको ध्यान रखना है। क्रिया विशेषण के कितने भेद होते हैं? चार भेद होते हैं।
बिल्कुल आसान है, सिंपल है। सबसे पहले है स्थान बोधक। स्थान मतलब किसी जगह की बात हो, क्रिया, क्रिया कोई काम होता है तो क्रिया किस स्थान पर हुई है, ठीक है, ऐसी अगर कोई बात आ जाए तो वहां पर होता है स्थान बोधक क्रिया विशेषण। जैसे मदन यहाँ नहीं आएगा तो कहाँ नहीं आएगा, यहाँ, यहाँ एक स्थान की बात हो रही है। गिरीश ऊपर बैठा है, गिरीश कहाँ बैठा है, ऊपर, ऊपर, ऊपर स्थान पर बैठा है, ठीक है, तो यहाँ पर क्या हो गया, स्थान की बात हो गई। माता जी कहाँ चली गई, तो जब इस प्रकार के वाक्य आपको देखने को मिले, यहाँ पर स्थान की बात हो रही हो तो वहाँ पर आपने याद रखना है कि स्थान बोधक क्रिया विशेषण का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है कालवाचक क्रिया विशेषण। तो काल क्या होता है, समय, ठीक है, जहां पर क्रिया किस समय हुई इस प्रकार की जानकारी मिले तो वहां पर होता है कालवाचक क्रिया विशेषण। जैसे मोहन कल मुंबई जाएगा, तो कल एक समय के बारे में बता रहा है ना, कल शब्द, तो यहाँ पर क्या हो गया, कालवाचक क्रिया विशेषण हो गया। मनीषा अभी आई है, अभी, अभी समय के बारे में बात हो रही है, तो यहाँ पर कालवाचक क्रिया विशेषण का प्रयोग हुआ है। नेक्स्ट है परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। परिमाण क्या होता है, नापतोल, ठीक है। सीमा बहुत बोलती है, जितना बोलती है बहुत बोलती है, ठीक है। राजेश कम बोलता है, तो यहाँ पर क्या परिमाण की बात हो रही है, तो यहाँ पर हो गया परिमाणवाचक क्रिया विशेषण, ठीक है। अगला है रीतिवाचक क्रिया विशेषण। ये बहुत पूछा जाता है पेपर में, इसको थोड़ा ध्यान से करना है। रीति का मतलब क्या होता है, तरीका, ढंग, क्रिया को करने का तरीका, ढंग, किस प्रकार से क्रिया संपन्न हुई, ठीक है। मैंने बिमल को भली भांति समझा दिया, कैसे समझा दिया, भली भांति, तो इसका मतलब क्या है, क्रिया के होने का जो तरीके की बात जहाँ की जाती है तो वहाँ पर क्या हो जाता है, रीतिवाचक क्रिया विशेषण हो जाता है। उम्मीद है आपको समझ आ रही होगी, ठीक है। अगर चैनल पर पहली बार आए हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं अच्छे तरीके से हिंदी व्याकरण कराने की कोशिश कर रही हूँ। इसके अलावा विलोम शब्द, वाक्यांश के लिए एक शब्द, ये सारी चीज़ें ही मैं करवा रही हूँ, ठीक है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक भी ज़रूर करना, ठीक है। तो नेक्स्ट है संबंध बोधक। अब संबंध बोधक क्या होता है ये भी एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है। संबंध बोधक का मतलब होता है जो संबंध बोधक होता है, ठीक है, वो ऐसे अव्यय शब्द होते हैं, ये अव्यय है एक संबंध बोधक, जो संज्ञा शब्द या सर्वनाम के साथ जुड़कर उसका संबंध वाक्य के दूसरे शब्दों से हमें बताते हैं, उन्हें कहा जाता है संबंध बोधक अव्यय। जैसे उस विद्यालय के पीछे घर है, उस विद्यालय, ऐसा भी हो सकता है कि आगे भी संज्ञा शब्द है, पीछे भी संज्ञा शब्द है, या दोनों तरफ सर्वनाम शब्द है, या संज्ञा सर्वनाम दोनों शब्द आ गए तो उनके दोनों के जो बीच मतलब के संबंध जोड़ते हैं शब्द, वो होते हैं संबंध बोधक अव्यय। जैसे उस विद्यालय के पीछे मेरा घर है, तो यहाँ पर के पीछे शब्द क्या है, संबंध बोधक अव्यय है, ठीक है। मेरे घर के आगे, अस्पताल है। मेरे घर और अस्पताल में क्या संबंध जोड़ दिया, किसने जोड़ दिया, के आगे ने, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, संबंध बोधक अव्यय हो जाएगा। इस प्रकार के जब आपको वाक्य देखने को मिले तो वहाँ पर क्या होता है, संबंध बोधक अव्यय होता है। नेक्स्ट है समुच्चय बोधक अव्यय। समुच्चय बोधक, संबंध बोधक और समुच्चय बोधक में आपको ध्यान रखना है कि जो संबंध बोधक होता है वो शब्दों को जोड़ता है, ठीक है, शब्दों को जोड़ता है, जो संज्ञा सर्वनाम शब्द हो सकते हैं, लेकिन समुच्चय बोधक, समुच्चय मतलब बोधक मतलब के शब्दों का समुच्चय कह सकते हैं आप, ठीक है। ये दो शब्दों को भी हो जोड़ता है, वाक्यांशों को या वाक्यों को परस्पर जोड़ने का कार्य करता है, ठीक है। समुच्चय बोधक दो शब्दों को, वाक्यांशों अथवा वाक्यों को परस्पर जोड़ने का या मिलाने का कार्य करता है। जैसे मोनू बाजार गया, पूरा वाक्यांश हो गया ना, ये वाक्य हो गया, मोनू बाजार गया और मिठाई खरीदी, बाजार गया और मिठाई खरीदी, तो यहाँ पर क्या हो गया, समुच्चय बोधक अव्यय हो गया। ठीक से चलो अन्यथा गिर जाओगे, ठीक से चलो एक वाक्य हो गया, गिर जाओगे एक वाक्य हो गया, दोनों को अन्यथा शब्द ने जोड़ दिया, तो इसका मतलब यहाँ पर क्या हो गया, समुच्चयबोधक अव्यय हो गया, ठीक है। यहाँ तक समझ आई। नेक्स्ट है विस्मयादि बोधक अव्यय। ये कुछ खास नहीं होता, ये तो सीधी सीधी पहचान होती है कि इसमें विस्मयादि बोधक चिन्ह लगा होता है। जैसे बाप रे इतना बड़ा चूहा, जब भी हम कोई बात हैरानी में इस प्रकार से करते हैं तो वहाँ पर क्या हो जाता है, विस्मयादि बोधक अव्यय हो जाता है। अगर आपसे कोई पूछे कि अव्यय कितने प्रकार का होता है तो चार प्रकार के होते हैं अव्यय के, ठीक है, हमने पढ़ लिए हैं। लेकिन एक निपात होता है जो पेपर में बहुत पूछा जाता है, इसको आपने ध्यान देना है। बस आपको निपात से आपको जानकारी होनी चाहिए ताकि आप ऑप्शन में देख के निपात को टिक कर सकें। समझने वाली बात कुछ भी नहीं है, पहचान बिल्कुल सिंपल है, क्योंकि जो निपात होता है इसका कार्य क्या होता है, ये वाक्य में बल भरने के लिए ही होता है। सिर्फ निपात का कार्य शब्द समूह को बल प्रदान करने के लिए किया जाता है। जैसे तुम भी खेलोगे, मानो कुछ बच्चे खेल रहे हैं, एक बच्चा नहीं खेल रहा, तो किसी ने उससे प्रश्न किया कि तुम भी खेलोगे, मतलब कि हमारे साथ तुम भी खेलोगे, तो उस स्पेशल उसी बच्चे को कह रहा, कहा जा रहा है, तो इस वाक्य में बल भरने के लिए भी का प्रयोग कर दिया, तो यहाँ पर भी शब्द हो गया निपात। मुझे तो दिल्ली ही जाना है, जहाँ दिल्ली पर जोर दे के बल दे दिया कि दिल्ली ही जाना है, कहीं और नहीं जाना, तो यहाँ पर ही शब्द हो गया, क्या हो गया, निपात हो गया। अगर ध्यान से देखा जाए तो इसमें तो भी निपात है, तो शब्द भी निपात माना जाता है, ठीक है। लेकिन आपको वाक्य पढ़ के देखना है कि जोर किस शब्द पर जा रहा है। मुझे तो दिल्ली ही जाना, तो तो हम आराम से बोल देते हैं, लेकिन ही पर जाकर हमारा बल जाता है, तो यहाँ इस वाक्य में क्या हो जाएगा, ही जो निपात हो जाएगा, ठीक है। इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। पेपर हो ही नहीं रहा, इसका मतलब है कि पेपर को काफ़ी टाइम वेट करते हो गए, पेपर हो ही नहीं रहा है, तो यहाँ पर भी ही शब्द हो गया निपात हो गया। बस ही तो भी ऐसे शब्द निपात में आते हैं जहाँ पर हम किसी चीज़ पर जोर दे देते हैं और ऐसे वर्डों का प्रयोग कर देते हैं शब्दों का, तो वहाँ पर क्या हो जाता है, निपात हो जाता है। उम्मीद है आज की क्लास आपको समझ आ गई होगी, अव्यय आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। आप कहीं से भी अव्यय से रिलेटेड प्रश्न करके देख सकते हैं कि आपको कितनी चीज़ समझ आई है या नहीं आई है, ठीक है। अगर क्लास अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करना और कमेंट करके बताना कि आपको कितना समझ आया, ठीक है। तो मिलते हैं ऐसी ही एक नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching.